So welcome back to the channel this is Farhan Afzal आपके सामने मैं लेकर आ चुका हूँ बजाज की न्यू Pulsar 125 भाई मोस्ट सेलिंग 125 सीसी ये बाइक है बट इसमें क्या चीज़ खास है? भाई, इस बार खास है इसके सबसे ज़्यादा चेंजेस लगभग 20 न्यू चेंजेस लाया है Pulsar 125 सीसी में इंक्लूडिंग सबसे बड़ा चेंज सबसे बड़ा इन्हांसमेंट वो है फ्यूल इंजेक्शन आज हम बात करने वाले उन सारे चेंजेस के बारे में जो इसके console metr में है फ्यूल इफिशियंसी में है फ्यूल टाइप में है alloy में है प्लस इसके इंजन में जो जो चेंजेस है और इसके कलर कॉम्बिनेशन में जो चेंजेस है प्राइस में जो हाइक हुआ है, उन सब के बारे में बात करेंगे। साथ ही मैं बात करूँगा कि कौन से लोग इसे ले सकते हैं कॉलेज गोइंग लोग ले सकते हैं कि ऑफ़िस जाने वाले लोग ले सकते हैं। इसके अलावा मैं बात करूँगा कि लोन लोन कितना अमाउंट पे उठ जाएगा आपका, कितना अमाउंट डाउन पेमेंट चलेगा, कितना ईएमआई चलेगी, कितने दिन की ईएमआई चलेगी, ये सब सारी बातें करेंगे। सबसे पहले इसका लुक देख लो आप। वॉक अराउंड कराते हैं, इसकी बारीकियों को चेक करते हैं, चेंजेस आपको कितना फ़ायदा देगा या नुकसान देगा। और ज़्यादातर हमारा जो देश है वो गाँव में ही रहता है तो गाँव के लोगों को मद्देनज़र रख के ये सारी चीज़ें बनाई गई है कि नहीं, क्या आपको नए चेंजेस पसंद आएँगे? लेट्स डिस्कस इट भाई, मुझे तो ये बाइक हमेशा से पसंद है क्योंकि अपने वेट रेशियो को बना कर रखा है। सो गाइस वॉक अराउंड से बातें स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देख रहे हो आप कितना शानदार कलर है भाई इसका। इसमें दो कलर और ऐड किए गए हैं। एक तो है आपको ग्रे, ग्लॉसी ग्रे, जो कि बहुत अच्छा लग रहा है। मैं अगर वीडियो होगा उसका तो मैं इसमें ऐड कर दूंगा। इसके अलावा एक और कलर है भाई ब्लैक, जो कि न्यू ग्राफिक्स के साथ आया। ग्राफिक्स चेंज है, बस कलर सेम है। यहाँ पर अगर प्राइस की बात करूँ on road price की, तो एक लाख चौदह हज़ार झारखंड में पड़ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर इसके साथ बहुत सारे सेगमेंट भी भाई, डिस्क है, नॉन डिस्क है, ड्रम वाला है, सिंगल सीट है, डुअल डिस्क है, तो अलग अलग पाँच छः हज़ार दो तीन हज़ार का फ़र्क होते जा रहा है। यहाँ पर मैं बात करता हूँ इसके सबसे पहले फ्रंट प्रोफाइल से, तो फ्रंट प्रोफाइल की अगर मैं बात करूँ तो भाई पर दिए गए हैं वाइजर जो कि ट्रांसपेरेंट पेरेंट है, मतलब मुझे लगता है कि 90 परसेंट इसका जो है वो ब्लैक है और 10 परसेंट या नहीं थर्टी सेवेंटी परसेंट का होगा इसका कॉम्बिनेशन। यहाँ पर पायलट लैंप दिए गए हैं, यहाँ पर दिया गया हेलोजन, ठीक है, जो कि आपको रिफ्लेक्टर हेलोजन है। यहाँ पर मैं इसको दिखा देता हूँ अपर बीम और लोअर बीम इसका कैसा काम करता है। तो बाइक को स्टार्ट करते हैं। ये बाइक हो गई स्टार्ट। अब मैं इसके लोअर बीम अपर बीम को चेक करता हूँ। देख रहे हो आप, अभी पूरा का पूरा दिन है इसलिए उतना ज़्यादा पता नहीं चल पा रहा है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर कार्बन का टेक्सचर दिया गया जो कि फेक कार्बन है, ठीक है। यहाँ पर 17 इंच का alloy व्हील के साथ है। इसके अलावा यहाँ पर जो दिया गया है वो ब्रेकिंग दिया गया 240 mm के प्लेट के साथ। यहाँ पर जो साइज़ की बात करूँ, देखो टायर का ना कंपनी चेंज कर दिया गया। किसी जो नए वाले कलर आ रहे हैं उसमें यूरो ग्रिप का टायर है, जो पुराने कलर है उसमें आपको सीएट का देने लगा है, और जो पुराना वर्जन था उसमें F R M R F का देता था। तो जब टायर का सेक्शन है वो 80 बटा हंड्रेड है, जो कि काफ़ी सफिशिएंट है 125 सीसी के हिसाब से। यहाँ पे इंजन क्रॉल दिया गया है। अब मैं बात करता हूँ इधर घूमकर थोड़ा साइड प्रोफाइल की बात करते हैं, लेफ्ट साइड के प्रोफाइल की बात करते हैं तो यहाँ पर दिया गया है, देखो ये टैंक है भाई Pulsar का। देखो इस, इस Pulsar में कुछ अलग बात है, आप गौर से देखोगे ना तो यहाँ पर एक कार ब्लैक कलर का अलग से इसके राउंड फिगर को चारों तरफ से इसके बॉर्डरिंग की गई है ब्लैक कलर से। ये Pulsar अलग है, इसके अलावा ब्लैक कलर महीन से इसका बॉर्डरिंग किया गया है। यहाँ पे ग्राफिक्स ब्लू और यहाँ पर हल्का सा टेक्सचर दिया देने की कोशिश की गई है ग्रे में।
सो लेफ़्ट साइड की बात करूँ तो यहाँ पर 125 सीसी का वही पुराना लोगो दिया गया है। यहाँ पर ग्रैबरिल्स है जो कि शानदार है। मतलब देखो ये यार, ये थोड़ा सा और थोड़ा ऊँचा होना चाहिए था, या तो यहाँ पर यहाँ पर इसको यहाँ पर से काट देना चाहिए था, या तो इसमें थोड़ा सा डिस्टेंस देना चाहिए था, क्योंकि इसमें उंगलियाँ फंसती हुई देखी है मैंने। सो, अब मैं इसके खास चेंजेस के बारे में बात करता हूँ। बात करता हूँ इंजन का। तो भाई इंजन आने लगा फ्यूल इंजेक्शन, लेकिन ऐसा नहीं कि इसके लीवर में कोई चेंजेस किया गया है। भाई अभी भी गाँव के लोग यानी जो रूरल एरियाज़ के लोग हैं उनका ध्यान रखते हुए इसमें बनाया गया है, भाई दिया गया है आपको किक लीवर। इसके अलावा इंजन की बात करो तो भाई डिसअपॉइंटमेंट भी है इसमें, वो है कि ये अब DTS-i इंजन नहीं रहा, ये twin spark नहीं रहा, ये सिंगल स्पार्क के साथ एफ आई इंजन आ रहा है जो कि सेम पावर प्रोड्यूस करता है। यहाँ पे देखेंगे तो 124.33 सीसी लिखा हुआ भी है, तो इसमें सीसी बताने की ज़रूरत भी नहीं पड़ रही है। ये दिया गया फाइव फोर स्ट्रोक के साथ जो पाँच गियर बॉक्स के साथ आता है, एक नीचे चार ऊपर की तरफ। फ्यूल इंजेक्शन है ग्यारह पॉइंट छः बी एच पी का पावर और दस पॉइंट सात न्यूटन मीटर टॉर्क है। इसके अलावा यहाँ पर दिया जाता है आपको लेग गार्ड जो कि है नहीं, मैंने जल्दी जल्दी में लगाया नहीं। और यहाँ पर आगे की तरफ मैं बात करता हूँ लेफ्ट साइड में, तो टैंक में क्या चेंजेस है? कुछ नहीं, कोई खास चेंजेस नहीं है। यहाँ पर दिया गया आपको टैंक पैड, ये ग्यारह पॉइंट आठ लीटर का टैंक है। यहाँ पर देखिए ई ट्वेंटी लिखा हुआ है, ई ट्वेंटी मतलब इथेनॉल ट्वेंटी, इथेनॉल ट्वेंटी मतलब आप इसमें फ्यूल जो डालोगे B S six phase two में वो बीस परसेंट डाल दोगे इथेनॉल और अस्सी परसेंट पेट्रोल डाल सकते हो। सो फ्यूल इंजेक्शन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो console metr बहुत बड़े बड़े चेंजेस है। 125 सीसी के हिसाब से काफ़ी इन्फॉर्मेटिव console metr है। यहाँ पे side stand, battery low, effective fuel efficiency, trip one, trip two और ऑल ओवर। इसके अलावा फ्यूल टू एम्प्टी, मतलब एम्प्टी कहाँ होगा, दूर में आपका फ्यूल है वो जो खत्म हो जाएगा। इसके अलावा ट्रिप मीटर दिया गया है भाई, अब मैं इसको देख लेता हूँ, trip two, trip one, kilometre, odometer. यहाँ पे आरपीएम जो दिया गया वो लेफ्ट साइड में दिया गया जो कि एनालॉग है। यहाँ पर दिया गया है इंडिकेटर्स, यहाँ पे दिया गया है न्यूट्रल का साइन, यहाँ पर दिया गया है लो बीम, हाई बीम। इसके अलावा यहाँ पर रीसेट बटन दिया गया है जिसे आप टॉगल कर सकते हो। बहुत सारी effective fuel efficiency, current fuel efficiency, ठीक है। और यहाँ पर जो बटन्स की बात करूँ तो और यहाँ पर दिया गया है passing light, lower beam, upper beam दिया गया है इस जगह पर। यहाँ पर टर्न इंडिकेटर जो कि हैलोजन है भाई, और यहाँ पे हॉर्न दिया गया तो हॉर्न सुन लेते हैं, बहुत बेसी हॉर्न है। यहाँ पर दिया गया है भाई engine kill switch. Engine kill switch से भी काफ़ी फर्क पड़ता है। देखो अगर मैं इंजन किल स्विच को ऑन करता हूँ तो ये कुछ ऐसा दिखने लगता है ऑफ करने पे। अगर मैं ऑन करता हूँ तो ये सारे चीज़ें स्टैंड बाई मोड में आ जाता है। मैं इसके सेल्फ स्टार्ट को ऑन करता हूँ तो मैं इसकी आवाज़ को सुना देता हूँ, एग्जॉस्ट साउंड को। आवाज़ सुना आपने, बहुत ही ज़बरदस्त। मतलब थोड़ा सा मुझे लगता है कि इंजन में चेंजेस होने की वजह से इसके एग्जॉस्ट की आवाज़ में भी थोड़ी सी चेंजेस, मुझे बारीक सी चेंजेस लगी, ठीक है। अभी आप बोल रहे थे फरहान भाई कि बहुत सारे चेंजेस है, तो भाई इसके जैसे अलॉय अगर आपने 125 सीसी के किसी भी बाइक में देखा हो तो बताना मुझे। मैंने आज तक ऐसा अलॉय किसी भी 125 सीसी की बाइक में नहीं देखा। मैं इस साइड करके दिखा देता हूँ आपको भाई, अलॉय देखो, कितना शानदार और डिज़ाइनदार एलॉय है है कि नहीं? अब मैं इसमें सेफ्टी फीचर्स बता देता हूँ। फ्रंट में डिस्क दिया गया है, यहाँ पर दिया गया साइड स्टैंड कटर, ठीक है? यहाँ पर दिया गया आरपीएम इंडिकेटर, जो हाई आरपीएम पे जाओगे तो वो बताएगा, ठीक है? पीछे दिया गया ड्रम ब्रेक। रियर प्रोफ़ाइल की बात कर देते हैं, पीछे जो ड्रम ब्रेक दिया गया वो 130 mm का है। यहाँ पर जो सस्पेंशन दिया गया है वो भाई इंडोरेंस का सस्पेंशन दिया गया जो नाइट्रॉक्स है। और इसमें सबसे अच्छी बात है कि आप इसके लेवल को एडजस्ट कर सकते हो ऊपर से लेके नीचे तक, मतलब ये इसके लेवल को एडजस्ट हो सकता है। चेन कवर की बात करूँ तो भाई ये मेटलिक है और इस बार ये अच्छे क्वालिटी में आया है। पीछे के टायर सेक्शन की बात करूँ तो ये हंड्रेड बटा एटी के साथ आता है, जो है तो सही है भाई, ठीक है। बैक प्रोफाइल की बात तो कर चुका हूँ मैं। दिखना, दिखने की बात करूँ तो, तो वो थोड़ा कम स्पेस है, थोड़ा और स्पेशियस हो सकता था ये, मतलब ये थोड़ा और बड़ा हो सकता था कवरिंग के लिए, लेकिन ये कभी भी वाइब्रेट नहीं करता जैसे कि एफजेड में वाइब्रेशन है, ठीक है। आप ऑल ओवर बताइएगा कि आपको इसके सारे चेंजेस कैसे लगे, on road price कितना लगा, और इसका डाउन पेमेंट की बात करूँ मैं तो ये देखो, पहला बात तो ये आपके सिविल पे डिपेंड करता है, बट मैं ये बता देता हूँ कि अगर आपने कभी लोन नहीं लिया है तो बीस से तीस हज़ार के बीच का अमाउंट लगेगा आपको, ठीक है। और वही ईएमआई लगेगा लगभग तीन से साढ़े तीन चार हज़ार के लगभग, ठीक है। अगर आपका प्रोफाइल बहुत अच्छा है, आप कोई गवर्नमेंट जॉब में हो तो ये पंद्रह से दस से पंद्रह हज़ार में आ जाएगी, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह से सोलह हज़ार होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। और ईएमआई भी लगभग उतना ही रहेगी, चार हज़ार के लगभग की, चार हज़ार बयालीस सौ के लगभग की ईएमआई रहेगी। आपका प्रोफाइल अगर पथेटिक है तो पचास हज़ार तक आएगा। तो इसमें आपका पूरा का पूरा जितना लोन अमाउंट है ये डिपेंड करता है आपके पूरे के पूरे सिविल स्कोर पे और बैंक पर भी कि कितना परसेंट उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है। लेकिन भाई ऑल ओवर लुक देख रहे हो आप, 125 लग ही नहीं रही है कहीं से भी। और बताऊं, एक बात और बता देता हूं मैं, मैंने खुद चलाई, इसका इंजन बहुत रिफाइन हो गया है। बस एक शिकायत है मुझे, जो नए वाले चेंजेस आ रहे हैं, जो भी एफआई इंजन आ रहा है पीछे वाले से, तो इसका क्लच ना बहुत टाइट है, मतलब स्टफ क्लच है, क्लच हल्का नहीं है। ब्रेकिंग की बात करूं, जो रेयर में ब्रेकिंग दिया गया है वो तो भाई ड्रम है, लेकिन सीबीएस है। अगर मैं इसको मूव करूंगा तो देखोगे आप, देख रहे हो यहाँ पे ये चीज़ देखो, देखो मैं इसको दे रहा हूँ, यहाँ पे हिल रहा है, तो सीबीएस अगर पीछे मारोगे तो आगे की तरफ भी थोड़ा सा असर इसका रहेगा। ऑल ओवर आपको बाइक का रिव्यू कैसा लगा? मुझे तो मैंने बता दिया भाई कि सारी चीज़ें कहाँ कैसे कैसे कवर होंगी, पैसा कितना लगेगा, इसमें चेंजेस क्या क्या है। Thank you so much. अगर आपको कुछ लगेगा कि 125 सीसी की बाइक में कुछ रह गया तो मुझे ज़रूर बताइए।